आप सभी का study with dev YouTube channel पर स्वागत है दोस्तों। आज हम लेकर आए हैं आपका नया चैप्टर। इस चैप्टर का जितना भी पार्ट्स आज कवर हो पाएगा उतना हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे, इस क्लास में हम कवर कर लेंगे। अपना बायोमोलिकुल्स वाला जो चैप्टर है, अकेला चैप्टर्स, ध्यान रखना, अकेला ये चैप्टर्स दो नंबर के क्वेश्चंस लेके आएगा। दो क्वेश्चंस इस चैप्टर से आने वाले हैं। हंड्रेड वन परसेंट दो क्वेश्चंस आएंगे। किस प्रकार के क्वेश्चंस आएंगे मैं चैप्टर में आपको साथ के साथ ही जैसे जैसे लाइनें पढ़ते जाएंगे अपन उसी के साथ साथ मैं बताऊंगा कि किस प्रकार आपसे एग्जामिनर यहाँ क्वेश्चन पूछ सकता है। तो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में पूरी मिलेगी, आपको समझ में भी आएगा और अच्छा भी लगेगा। इसके अलावा आपको इंपॉर्टेंट अपडेट यही है कि आप इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। इक्कीस नवंबर से आपके लिए पीसीबी के हंड्रेड एमसीक्यूज स्टार्ट होने जा रहे हैं। इस चैनल पर डेली एक क्लास आपके लिए मिलने वाली है हंड्रेड एमसीक्यू पीसीबी के। तो जो स्टूडेंट्स अगर सफलता ही पाना है उन्हें RUHS nursing entrance exam में अच्छे मार्क्स से अगर पास ही होना है तो उस सेशन अटेंड करना स्टार्ट कर देना इक्कीस से। अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन ऑन कर लेना। अगर आपने कर रखा हो तो अपने सभी यार दोस्तों को, अपने फ्रेंड्स को भी बता देना कि हाँ, यहाँ चैनल पर एमसीक्यूज आने वाले हैं, हिंदी और इंग्लिश मीडियम में आपके लिए एमसीक्यूज आएंगे। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे आज बायोमोलिक्यूल्स। बायोमोलिक्यूल्स क्या होते हैं, किस प्रकार इनका डिवाइडेशन होता है, कौन-कौन से बायोमोलिक्यूल्स के बारे में अपन पढ़ेंगे, इनकी क्या महत्वपूर्ण भूमिकाएं होती हैं और इनका क्या रोल होता है अपनी लाइफ में, ये सब चीज़ें अपन पढ़ेंगे। इससे पहले मैं पढ़ चुका, अपन पढ़ा, मैं पढ़ा चुका हूँ आपको दैनिक जीवन में रसायन, ये अपन पहले ही पढ़ा चुके हैं। अगर आपने अच्छे से पहले क्लास ली होगी तो आपको समझ में भी आया होगा, ठीक है। दैनिक जीवन में रसायन एक अकेला ऐसा चैप्टर है जो आपके हंड्रेड, जो आपके तीन क्वेश्चंस लेकर आएगा। अकेला चैप्टर ऐसा चैप्टर है जिसमें से आपके तीन क्वेश्चंस आने वाले हैं, बाकी इस चैप्टर में से दो क्वेश्चंस आपके आएंगे ही सही। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। तो सबसे पहले आता है बायोमोलिकुल्स। सजीव तंत्र का, सजीव तंत्र का निर्माण विभिन्न जटिल अणुओं से होता है। जो अपना सजीव तंत्र है इसका निर्माण विभिन्न जटिल अणुओं से होता है, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, न्यूक्लिक एसिड और लिपिड इत्यादि से होता है। ध्यान रखना, जो सजीव तंत्र होता है यानी कि जो सिस्टम होता है उसका निर्माण विभिन्न प्रकार के जटिल अणुओं से, जैसे कि हो गया कार्बोहाइड्रेट हो गया, प्रोटीन हो गया, न्यूक्लिक एसिड और लिपिड इत्यादि से होता है। प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट हमारे भोजन के आवश्यक घटक हैं। तो क्वेश्चन सीधा यही से क्वेश्चन पूछ सकते हैं exam, RUHS nursing entrance exam, क्योंकि मैं क्वेश्चंस करवाता हूं, उन क्वेश्चंस पे एक कमेंट आता है कि क्या सर इतने इजी क्वेश्चंस आएंगे। तो दोस्तों इजी ही क्वेश्चंस आपके आते हैं और ऐसे ही क्वेश्चंस आपसे पूछ सकते हैं। तो आपसे एक क्वेश्चन यहाँ भी पूछा जा सकता है कि भोजन के आवश्यक घटक कौन से हैं। तो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन भोजन के आवश्यक घटक होते हैं। विटामिन तथा खनिज भी सजीव क्रियाओं में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं, लेकिन जो भोजन के आवश्यक घटक होते हैं वो आपके प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट ही।
हेलो बच्चों, अगर आपको इंग्लिश बोलने में हिचकिचाहट होती है, अपने इंग्लिश इंटरव्यू की तैयारी करनी है और फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो तो आप सबके लिए एक गुड न्यूज, Doubtnut App लाया है आप सबके लिए English Speaking Course, जहां इंग्लिश के टॉप टीचर्स आपको एकदम बेसिक से इंग्लिश बोलना सिखाएंगे, वो भी हिंदी भाषा में। यानी अब आप हमें से हर बच्चा अंग्रेजी बोल सकता है और साथ ही इस कोर्स के अंत में आप सबको सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा। तो अभी जाइए और Doubtnut App पर यह कोर्स खरीदिए और अपने अंग्रेजी बोलने के सपने को पूरा कीजिए। पूरे भारत में सबसे बढ़िया दाम और इतना टॉप क्वालिटी का कोर्स सिर्फ Doubtnut पर मिलेगा। कोर्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में।
होते हैं। विटामिन और जो खनिज लवण होते हैं वो सजीवों में की, की विभिन्न क्रियाओं में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं, लेकिन आवश्यक घटक नहीं होते। ठीक है, अब सबसे पहले अपन पढ़ेंगे कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट की अभी की परिभाषा क्या है और जो ओल्ड परिभाषा थी, पुरानी परिभाषा थी, वो क्या है, उनके बारे में भी मैं आपको इसमें बताने वाला हूं। अगर आपने आज केमिस्ट्री की फुल सिलेबस वाले एमसीक्यूज की क्लास अटेंड नहीं की होगी तो उस क्लास को भी अटेंड करना आपका जरूरी था, तो जाके अभी उस क्लास को देख लेना इस क्लास के बाद। लेकिन इस क्लास के बाद आपकी बायो की क्लासेज होगी सही, तो जब आपको टाइम मिले तब उस एमसीक्यूज़ को देखना जरूरी है। सारे एमसीक्यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट्स आपके रहने वाले हैं। बात करते हैं कार्बोहाइड्रेट की, तो कार्बोहाइड्रेट प्राकृतिक रूप से मिलने वाला कार्बनिक पदार्थ है। कार्बोहाइड्रेट क्या है कि प्राकृतिक रूप से मिलने वाला कार्बनिक पदार्थ है। ये पादपों व जंतु दोनों में उपस्थित होता है। कार्बोहाइड्रेट आपको प्लांट्स में भी देखने को मिलेगा, एनिमल्स में भी देखने को मिलेगा। तो ये कहाँ से मिलता है? प्राकृतिक रूप से मिलने वाला कार्बनिक पदार्थ है। कार्बोहाइड्रेट का निर्माण पादपों में प्रकाश संश्लेषण से होता है। जो कार्बोहाइड्रेट होता है, कार्बोहाइड्रेट में कार्बोहाइड्रेट का निर्माण पादपों में प्रकाश संश्लेषण से होता है। किससे होता है दोस्तों? ध्यान रखना, जो प्लांट्स होते हैं सभी प्लांट्स में कार्बोहाइड्रेट का निर्माण प्रकाश संश्लेषण, जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है उसके द्वारा ही होता है। बात करते हैं आगे, जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण नहीं होता। याद रखना, जो जंतु होते हैं, जंतु में कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण नहीं होता। ये अपने आपूर्ति के लिए, यानी कि जो जंतुओं में कार्बोहाइड्रेट की आवश्यकता होती है उसको पूरा करने के लिए प्लांट्स पर निर्भर होता है। जैसे कि आप सभी लोग जानते हो कि एक जो अपन अनाज खाते हैं, अनाज कहाँ से हमें मिलता है? वो प्लांट से हमें मिलता है। प्लांट से यानी कि पादपों से मिलता है, तो हमें पादपों से ही हमारे अंदर कार्बोहाइड्रेट पहुंच पाता है। लेकिन जंतु खुद कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण नहीं कर सकते। प्लांट तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा इसका संश्लेषण कर सकते हैं, लेकिन जंतु इसका संश्लेषण नहीं कर सकते। आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, शॉर्ट शॉर्ट चीज़ें आपको पढ़ के आगे बढ़ना है। ठीक है, इसकी आपूर्ति के लिए हम किस पर निर्भर होते हैं? हम अपने बॉडी में कार्बोहाइड्रेट की आपूर्ति के लिए हम प्लांट्स पर निर्भर करते हैं। क्यों? क्योंकि जो प्लांट्स होते हैं वो कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा, लेकिन जंतु कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण नहीं कर पाते। ठीक है, पुरानी परिभाषा जो थी कार्बोहाइड्रेट की वो क्या थी? कार्बन के हाइड्रेट को कार्बोहाइड्रेट कहा जाता है, यानी कि कार्बन के हाइड्रेट को क्या कहा जाता है? कार्बोहाइड्रेट कहा जाता था। और जो कार्बोहाइड्रेट का सामान्य सूत्र है, सामान्य सूत्र देख लेना, C X H two O whole Y, यानी कि ये सामान्य सूत्र किसका रहने वाला है? कार्बन का रहने वाला है। Glucose, fructose, maltose, sucrose, lactose इस सूत्र का अनुसरण करते हैं, यानी कि जो आपका ग्लूकोज हो गया, फ्रक्टोज हो गया और आपका माल्टोज है, सुक्रोज है, लैक्टोज है, ये सभी किस इस फॉर्मूले का जो सामान्य सूत्र आपके सामने दे रखा है।
इसका अनुसरण करते हैं। लेकिन सभी अणु जो इस सूत्र का अनुसरण करते हैं उन्हें कार्बोहाइड्रेट में नहीं रखा जा सकता। यानी कि जो वे सभी अणु वे सभी अणु जो इस सूत्र का अनुसरण अनुसरण करते हैं उनको किसमें नहीं रखा जा सकता, कार्बोहाइड्रेट में नहीं रखा जा सकता। देख, जैसे कि आप देख सकते हो जो आपके सामने एग्जाम्पल हैं, ये एसिटिक एसिड का एग्जाम्पल है। ये किसका अनुसरण कर रहा है, इस फॉर्मूले का अनुसरण कर रहा है, क्योंकि इसमें देख सकते हो सेम इसी तरीके से इस फॉर्मूले का यूज हो रहा है, लेकिन ये कार्बोहाइड्रेट नहीं है। इसी के साथ इसे भी देख सकते हो आप, फॉर्मेल्डिहाइड, फॉर्मेल्डिहाइड भी इसी सूत्र का अनुसरण कर रहा है, लेकिन ये क्या है, कार्बोहाइड्रेट नहीं है। ठीक है, ये एल्डिहाइड है और ये क्या है, एसिटिक एसिड है। तो दोस्तों ध्यान रखना, ग्लूकोज हो गया, फ्रक्टोज हो गया, माल्टोज हो गया, सुक्रोज, लैक्टोज, सभी किसका अनुसरण करते हैं, इस फॉर्मूले का अनुसरण करते हैं और ये कार्बोहाइड्रेट का सामान्य फॉर्मूला है। कुछ अणु ऐसे हैं भी हैं जो कार्बोहाइड्रेट है लेकिन इसका अनुसरण नहीं करते। तो दोस्तों आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इसका नाम क्या होगा, ये कार्बोहाइड्रेट को पहचानने, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बोहाइड्रेट है? तो ये भी एक कार्बोहाइड्रेट का फॉर्मूला है सी सिक्स एच ट्वेल्व और ओ फाइव। ये एक अपवाद है, अपवाद स्वरूप है, अपवाद है, नहीं तो कार्बन जो कार्बोहाइड्रेट का जो फॉर्मूला होता है वो इस प्रकार का होता है, लेकिन ये इस फॉर्मूले का क्या है, अपवाद है। इसमें रेमनोज इसका नाम होता है, क्या नाम है, रेमनोज इसका नेम है, तो नेम भी आपको ध्यान होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, नई परिभाषा जो आपकी कार्बोहाइड्रेट की रहेगी वो क्या है, तो देख सकते हो नई परिभाषा पुरानी परिभाषा दोनों में अंतर है। तो प्रकाश सक्रिय पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन ऐसे अणु जो जल अपघटन के पश्चात ऐसी इकाई प्रदान करे उन्हें कार्बोहाइड्रेट कहा जाता है। प्रकाश सक्रिय पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन या ऐसे अणु जो जल अपघटन के पश्चात ऐसी इकाई प्रदान करें उन्हें क्या कहा जाता है, कार्बोहाइड्रेट कहा जाता है। कार्बोहाइड्रेट में एल्डिहाइड कीटोन क्रियात्मक समूह होता है। कार्बोहाइड्रेट में या तो एल्डिहाइड होगा या कीटोन क्रियात्मक समूह होगा, या तो मुक्त अवस्था में हेमी एसिटेल या हेमी हेमिकिटेल अवस्था में पाया जाता है। मुक्त अवस्था में या तो हेमी एसिटेल या फिर हेमिकिटल अवस्था में ये पाया जाता है। कार्बोहाइड्रेट जो होता है दो तरह के होते हैं, शर्करा और अशर्करा। जिसे अशर्करा को पॉलीसेकेराइड भी बोला जाता है। अशर्करा जो होती है स्वादहीन होती है, अक्रिस्टलेटोस होता है और अविलेय होता है। जो आपकी शर्करा होता है, शर्करा स्वाद स्वाद होता है उसमें और अविलेय नहीं विलेय होता है, लेकिन जो अशर्करा होती है या अविलेय होती है। तो ये तो कार्बोहाइड्रेट के दो पार्ट्स अपन देख लिए, इनके बारे में हम बारे बारे से आगे हम बात करेंगे, मोनोसेकेराइड वगैरह इन सब के बारे में हम आगे बात करेंगे। नॉर्मली आपने देखा कि कार्बोहाइड्रेट दो तरह का होता है, शर्करा और अशर्करा, ये आपने देख लिया। इसके बाद जो पॉलीसेकेराइड होता है, जिससे अशर्करा को पॉलीसेकेराइड बोला जाता है, स्वादहीन होता है, ये अक्रिस्टलेटोस होता है और अविलेय होता है। अब हम बात करते हैं अपचायक तथा अनअपचायक शर्करा। अपचायक और अनअपचायक शर्करा क्या होती है? वह सेकेराइड जो फेलिंग विलयन या टोलेन अभिकर्मक का अपचयन कर सके, वह सेकेराइड, वह शर्करा, वह सेकेराइड जो फेलिंग विलयन या टोलेन अभिकर्मक का अपचयन कर सके अपचायक शर्करा कहलाती है, जो ना कर सके अनअपचायक शर्करा कहलाती है।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ बन सकता है कि कौन सी शर्करा होती है जो फेलिंग विलेन और फेल, फेलिंग विलेन और टोलेन अभिकर्मक का अपचयन कर सके, तो वो होती है आपकी अपचायिक शर्करा। लेकिन जो ना कर सके वो क्या होती है, अनअपचायिक शर्करा कहते हैं। अपचायिक शर्करा या तो अल्फा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन युक्त होती है। यानी कि ध्यान रखना जो अपचायिक शर्करा होती है, अपचायिक शर्करा में अल्फा हाइड्रोक्साइड एल्डिहाइड या अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन युक्त होती है। फिर इसमें चक्रीय हेमी एसिटल या हेमिकिटल संरचना की जिसका सामान्यतः व्यास होता है, तो इसको छोड़ सकते हो। आपको बस इतना रखना है कि अपचायिक शर्करा या तो अल्फा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड होता है या अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोन युक्त होती है। ठीक है, सभी मोनोसेकेराइड जैसे कि एल्डोज या कीटोज अपचायिक शर्करा होती है। सभी मोनोसेकेराइड, जितने भी मोनोसेकेराइड हैं, जितने भी मोनोसेकेराइड हैं सभी जैसे कि एल्डोज हो गया, कीटोज हो गया, अपचायिक शर्करा इनमें होती हैं। बात करते हैं डाइसेकेराइड। डाइसेकेराइड में यदि मोनोसेकेराइड के अपचायिक समूह बंद बना ले तो अनअपचायिक शर्करा होती है। डाइसेकेराइड में यदि मोनोसेकेराइड के अपचायिक समूह मोनोसेकेराइड के अपचायिक समूह बंद बना ले तो अनअपचायिक शर्करा होती है। एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल है अनअपचायिक यानी कि अन सॉरी अनअपचायिक शर्करा के जो एग्जाम्पल हैं वो आपका सुक्रोज। ठीक है, यदि यह क्रियात्मक समूह मुक्त रहे, यदि यह क्रियात्मक समूह मुक्त रहे तो शर्करा अपचायिक शर्करा होगी। यानी कि यदि ये क्रियात्मक जो आपने क्रियात्मक समूह जोड़ा, अगर क्रियात्मक समूह मुक्त रहती है तो शर्करा क्या होगी, अपचायिक शर्करा होती है, जैसे कि माल्टोज, लैक्टोज। ठीक है, स्टार्च और सेलुलोज अनअपचायिक शर्करा है। एग्जाम्पल आपको ध्यान रखना है, स्टार्च और सेलुलोज क्या होते हैं, अनअपचायिक शर्करा होते हैं। स्टार्च और सेल-, सेलुलोज अनअपचायिक शर्करा होते हैं क्योंकि इसमें मुक्त अपचायक समूह नहीं पाया जाता। जो स्टार्च और सेलुलोज होता है इसमें कोई भी, इसमें कोई भी मुक्त अपचायक समूह नहीं पाया जाता, इसलिए ये क्या होती है, अनअपचायिक शर्करा होती है। आगे हम बात करते हैं फ्रक्टोज कीट में कीटोन समूह उपस्थित होता है। फ्रक्टोज में कीटोन समूह उपस्थित होता है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में से किसमें कीटोन समूह पाया जाता है। फ्रक्टोज में कीटोन समूह उपस्थित होता है। यह फेलिंग विलेन या टोलेन अभिकर्मक का अपचयन करता है। जो फ्रक्टोज होता है, फ्रक्टोज में कीटोन समूह पाया जाता है क्योंकि इन अब जो क्या करता है, फेलिंग विलेन और टोलेन अभिकर्मक का अपचयन करता है, क्योंकि इन अभिकर्मकों का प्रयोग करने से क्षार की उपस्थिति में एल्डिहाइड समूह रूपांतरित हो जाता है।
दोस्तों ध्यान रखना कि जो फ्रक्टोज होता है, फ्रक्टोज में कौन सा समूह पाया जाता है, एल्डिहाइड या कीटोन, तो कीटोन समूह उसमें पाया जाता है। बताइएगा कौन सा पाया जाता है, कीटोन पाया जाता है। आगे हम बात करते हैं मोनोसेकेराइड की। तो मोनोसेकेराइड क्या होते हैं, एल्डोज या एल्डिहाइड समूह युक्त होते हैं। एल्डोज, एल्डोज यानी कि एल्डिहाइड समूह युक्त होते हैं, कीटोज यानी कि कीटोनिक समूह युक्त होते हैं। यानी कि दो तरह के होते हैं, एक तो एल, एल, एल्डिहाइड समूह युक्त एल्डोज, कीटोन समूह, कीटोनिक समूह युक्त यानी कि कीटोज। तो मोनोसेकेराइड दे रखा है, मोनोसेकेराइड में उपस्थित कार्बन परमाणु की संख्या को भी नाम में शामिल किया जाता है। मोनोसेकेराइड में उपस्थित कार्बन परमाणु की संख्याओं को भी नाम में शामिल किया जाता है। जैसे कि देख सकते हो तीन कार्बन है तो ट्रायोज, एल्डिहाइड यानी कि ट्राई एडोल ट्रायोज और कीटोन होगा तो कीटोन समूह जुड़ा होगा तो कीटोन कीटोट्रायोज। इसी के प्रकार नाम आप देख सकते हो, विभिन्न प्रकार के नाम यहाँ हैं, टेट्रोज, पेंट्रोज, पेंटोज, पेंट्रो, एल्डोपेंटोज, कीटोपेंटोज, हेक्सोज यानी कि एल्डोहेक्सोज, एल्डोकीटोज, ये सब चीज़ें आप देख सकते हो। बिल्कुल नाम से इनका नामकरण आप देख सकते हो। जिसमें तीन कार्बन परमाणु है उसको उसका सामान्य नाम होगा ट्रायोज, चार हैं टेट्रोज, पांच है पेंटोज। लेकिन अगर उसमें एल्डिहाइड समूह जुड़ा होगा तो एल्डोट्रायोज, कीटोन जुड़ा होगा तो कीटोट्रायोज। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। आगे इसमें क्या दे रखा है कि अब भी अप्रतिबिंब समावयवों का युग्म जिसमें एक किरल कार्बन पर विन्यास में भिन्नता हो एपिमर कहलाते हैं। एपिमर क्या होते हैं? अप्रतिबिंब समावयवों का युग्म, अप्रतिबिंब समावयवियों का युग्म जिसमें एक किरल कार्बन पर विन्यास में भिन्नता हो, एक किरल कार्बन पर विन्यास में भिन्नता हो, इसे क्या बोलते हैं? एपिमर इसे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपिमर इसे कहा जाता है। ग्लूकोज और मैनोज सी टू एपिमर्स होता है, जो एग्जांपल दे रखे हैं एपिमर्स के, तो ग्लूकोज और मैनोज में सी टू एपिमर्स होता है और ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज, ग्लूकोज और गैलेक्टोज में सी फोर एपिमर्स होता है। कौन सा होता है? सी फोर एपिमर्स होता है। इसमें कार, किरल कार्बन पर विन्यास में भिन्नता होती है। ठीक है, क्या होती है? विन्यास में भिन्नता होती है। देख सकते हो ग्लूकोज और मैनोज, ग्लूकोज और मैनोज में सी टू एपिमर्स होता है। कौन सा होता है? सी टू एपिमर्स होता है। तो देख सकते हो आप सी टू एपिमर्स, ये दोनों कार्बन चेंजेस हो रहे हैं, इन दोनों, इन दोनों कार्बन से जुड़े हुए इनके जो, जो इनका किरल कार्बन समूह है वो क्या हो रहा है? चेंजेस हो रहा है। ठीक है, इस वजह से इनमें कौन सा सी पी देख सकते हो आप, सेकंड वाले में ही इसमें चेंजेस हो रहा है। इसके साथ साथ जो आपका ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज यानी कि C four epimers, C four एपिमर्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। कौन सी जगह? सी फोर एपिमर्स आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये चेंजेस यहाँ पे जैसा का जैसा ही है। इसमें फर्स्ट वाला चेंजेस है, इसमें देखो फर्स्ट वाला है और इसमें कौन सा है, थर्ड वाला, यानी कि कार्बन, कार्बन संख्या आपको देखनी है। यहाँ से ऊपर से अगर अपन गिनना स्टार्ट करेंगे तो एक नंबर ही आ जाएगा, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर और ये छः नंबर, यानी कि छः कार्बन होते हैं। इसी प्रकार यहाँ पे एक दो, यानी कि दो नंबर वाले कार्बन पर ही कितना चेंजेस आपको देखने को मिल रहा है। इसे बोलती है सी टू एपिमर्स, इसे बोला जाता है। ग्लूकोज और मैनोज का है, जबकि ग्लूकोज, ग्लूकोज और गैलेक्टोज का अपन देखते हैं तो इसमें एक दो पे है, ठीक है, एक दो तीन चार, यानी कि चार वाला जो ये वाला है इसमें आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। एक दो यहाँ पे तीन चार, यहाँ पे देख सकते हो इसमें आपको जो विन्यास है उन्यास में जो होना चाहिए वो नहीं होगा। तो ये इसका एग्जाम्पल हो गए ग्लूकोज, गैलेक्टोज, ग्लूकोज और मैनोज। बात करते हैं ग्लूकोज की, तो ग्लूकोज क्या होता है? ग्लूकोज के जो फॉर्मूले हैं C six H twelve O six, यानी कि इसे एल डी एल्डो एक्सोज भी बोला जाता है, एल्डो एक्सोज, एक्सोज भी इसे बोला जाता है। इसमें इसे डेक्सट्रोज भी कहा जाता है। ध्यान रखना दोस्तों, ग्लूकोज को डेक्सट्रोज भी कहा जाता है। इससे अंगूर शर्करा भी बनाई जाती है। जो आपका ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज का जो फॉर्मूला है C six H twelve H O six, इसे बोलते हैं एल्डोहेक्सोज, इसे डेक्सट्रोज भी कहा जाता है। इसे अंगूर शर्करा भी बनाई जाती है, इसे अंगूर शर्करा भी क्या की जाती है, बनाई जाती है। ठीक है दोस्तों, ग्लूकोज में इतना आपको पढ़ लिया उतना काफ़ी है, जितना मैं पढ़ा रहा हूँ उतना पढ़ लो आप, काफ़ी है। इससे ज़्यादा आपसे कोई क्वेश्चन पूछने वाला नहीं है। RUHS nursing entrance exam में आपको कोई ज़्यादा डिफिकल्ट, ज़्यादा कठिन क्वेश्चन पूछने वाला नहीं है। ठीक है, आपने अगर पीडीएफ वगैरह नहीं ले रखी हो तो पीडीएफ वगैरह आप ले सकते हो। चलिए हम बात करते हैं आगे किस चीज़ की। आगे हम बात करते हैं ग्लूकोज का जो फॉर्मूला दे रखा अपन को, और उसके अलावा ग्लूकोज डेक्सट्रोज भी इसे बोला जाता है, इसे अंगूर शर्करा में भी कहते हैं। यह रंगीन क्रिस्टल टोस जल में विलय होता है। यह रंगीन, रंगीन होता है, ग्लूकोज रंगीन होता है, क्रिस्टल टोस होता है और जल में विलय होता है। ग्लूकोज का सही नाम डी प्लस ग्लूकोज है, डी प्लस ग्लूकोज है। ग्लूकोज का जो सही नाम है वो डी प्लस ग्लूकोज ही है। ठीक है, ग्लूकोज का निर्माण की विधियाँ, सुक्रोज द्वारा ग्लूकोज को बनाया जा सकता है। ग्लूकोज फ्रक्टोज की तुलना में एल्कोहल में बहुत कम विलय होता है, इसलिए ठंडा करने पर क्रिस्टलीकरण द्वारा इसे पृथक्करण किया, इसका पृथक्करण किया जाता है। यानी कि जो ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज होता है फ्रक्टोज की तुलना में एल्कोहल में बहुत कम विलय होता है। एल्कोहल में क्या होता है, बहुत ही कम विलय होता है। सुक्रोज के द्वारा ग्लूकोज हम प्राप्त कर सकते हैं, उसका जल अपघटन करवा के। स्टार्च, स्टार्च का, स्टार्च का भी आपको जल अपघटन करवा के ग्लूकोज प्राप्त किया जा सकता है। इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो अगर लेना चाहो तो। इसमें आपको रिएक्शंस वगैरह दे रखी है तो सिंपल ही है। बाकी हम आगे देख लेते हैं। जो ग्लूकोज होता है, ग्लूकोज की जो स्ट्रक्चर होती है, ग्लूकोज की स्ट्रक्चर इस प्रकार होगी।
ग्लूकोज की स्ट्रक्चर आप देख सकते हो, यह ग्लूकोज की स्ट्रक्चर है। किसकी? ग्लूकोज की स्ट्रक्चर है। निम्नलिखित निम्नलिखित परमाणु के आधार पर यह संरचना निश्चित की गई है। किसका इस, इसका जो अणुसूत्र है, अणुसूत्र क्या बन रहा है? C six H twelve O six प्राप्त किया जाता है। ग्लूकोज एच आई के साथ पूर्ण अपचयन द्वारा एन एक्स एन देता है। ग्लूकोज जो होता है वो एच आई यानी कि हाइड्रोक्स हाइड्रोक्साइड आयोडाइड के साथ पूर्ण अपचयन अभिक्रिया द्वारा एक्सेन देता है। यह एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ, यह एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ क्रिया करके पेंटा एसिटेट व्युत्पन्न बनाता है। क्या करता है? पेंटा एसिटेट व्युत्पन्न बनाता है। ग्लूकोज N two O H के साथ संयुक्त होकर glucose N two N H two N H two O H के साथ संयुक्त होकर ऑक्सीम बनाता है। क्या बनाता है? ऑक्सीम बनाता है। ग्लूकोज मंद ऑक्सीकरण करने पर, ग्लूकोज मंद ऑक्सीकरण करने पर ग्लूकोनिक अम्ल देता है। क्या देता है? ग्लूकोनिक अम्ल देता है। ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रख लेनी है। ग्लूकोज का जलीय विलयन म्यूटेरा म्यूटेरोटेशन दर्शाता है। जो ग्लूकोज का ग्लूकोज का जो जलीय विलयन होता है क्या कहलाता है? म्यूटेरोटेशन कहलाता है। ग्लूकोज दो भिन्न क्रिस्टल रूप में पाया जाता है। ग्लूकोज दो भिन्न क्रिस्टल रूप में पाया जाता है जिसका अल्फा बीटा है। ग्लूकोज दो भिन्न क्रिस्टल रूप में पाया जाता है जिसका नाम अल्फा और बीटा है। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, अल्फा और बीटा होता है इनका नाम। Glucose penta acetate hydroxy hydroxyl amine से क्रिया नहीं करता, इंपॉर्टेंट है। अगर आपको क्वेश्चन में दे दिया कि ग्लूकोज की क्रिया एसीटेट और हाइड्रोक्स हाइड्रोक्सिल एमीन से होगी या नहीं होगी, तो आपकी क्रिया इनसे नहीं होती। ठीक है, ग्लूकोज की स्ट्रक्चर है आपकी alpha D glucose, beta D glucose की स्ट्रक्चर यहाँ दे रखी है, ये आपकी पायरन की है। अल्फा डी ग्लूको ग्लू ग्लूकोपेरोनोज और alpha D beta D beta D glucose pyranose, इसके स्ट्रक्चर यहाँ पे दे दे रखे हैं, है ना। तो दोस्तों आपको ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी और अच्छी भी लग रही होगी, अपने सभी फ्रेंड्स जरूर शेयर करते रहना। ग्लूकोज के परीक्षण, तो ग्लूकोज के लिए परीक्षण ग्लूकोज में heated in dry test tube black mass प्राप्त होता है। रजत दर्पण परीक्षण यानी कि रजत दर्पण के देता है जो ब्लड टेस्ट होता है। ग्लूकोज में ब्लैंक मास होता है, ब्लैंक मास होता है और ग्लू रजत दर्पण परीक्षण भी इसमें होता है, यानी कि रजत दर्पण देता है। मोलिस परीक्षण देखना, ग्लूकोज के परीक्षण के लिए मोलिस परीक्षण यूज किया जाता है, रजत दर, रजत दर्पण परीक्षण यूज किया जाता है, ऑक्सो ओसाजोन ओसाजोन निर्माण परीक्षण भी इसमें यूज होता है। ठीक है, आपको परीक्षण नाम याद रखने हैं। फ्रक्टोज, फ्रक्टोज फल शर्करा है, C six H twelve H O six keto hexose जिसका नाम है, इसे डी फ्रक्टोज कहा जा लिखा जाता है। इसे क्या बोला जाता है? डी फ्रक्टोज लिखा जाता है। यह भी चक्रीय रूपों में पाया जाता है, यानी कि हेमी ये भी चक्रीय रूपों में यानी कि हेमिकिटेल के रूप में भी पाया जाता है। इसकी वल्ले पाँच सदस्य युक्त वल्ले बनाती है। इसकी वल्ले जो होती है पाँच सदस्य युक्त वल्ले बनाती हैं, जिससे प्यूर प्यूरेनोज नाम दिया जाता है, जो प्यूरिन के नाम से जाना, जिसे प्यूरेनोज नाम दिया जाता है, जो प्यूरिन के नाम से जाना जाता है। ठीक है, जो प्यूरिन के समान होती हैं। आपके सामने कुछ ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज के नाम दे रखे हैं, उनके नेचर वगैरह के बारे में डिस्कस कर रखा है, तो आप सभी जरूर देखना इसका इसका स्क्रीनशॉट आप मार सकते हो यहाँ से यहाँ तक, या आपने बुक्स ले रखी होगी तो मारने की ज़रूरत नहीं है। Molecular formula H six O twelve H six H six O twelve, sorry H C six H H twelve C six C six H twelve O six, इसका फ्रक्टोज का भी C six H twelve O six ही होगा। नेचर जो रहेगा इनका पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड होगा, कौन सा आपका ग्लूकोज तो, लेकिन फ्रक्टोज पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन होगा। मेल्टिंग पॉइंट 146 डिग्री सेंटीग्रेड और 102 सेंटीग्रेड फ्रक्टोज के लिए रहने वाला है। Optical activities of natural form dextro टेट्रोमी लेवेरो टेटोरी लेवरोटोटरी with ethyl alcohol almost insoluble, almost insoluble, more soluble. Almost insoluble किसमें, ग्लूकोज में, और फ्रुक्टोज में more soluble. Reduction with N N A B H four, reduction N A B H four, तो इसमें डी सार्बिटोल और mixture D sorbitol and mannitol, यानी कि जो आपका reduction of N A B H का होता है ये होता है। म्यूट्रोटेशन, म्यूट्रोटेशन ग्लूकोज में म्यूट्रोटेशन स्लो होता है, सो होता है, सो होता है, और फ्रक्टोज में भी ये चीज़ सो होता है। जो फेलिंग रिएजेंट होता है वो गिव देता है, फिलिंग रिजेंट यानी कि फिलिंग अभिकर्म, फेलिंग अभिकर्मक जो होता है वो इसके द्वारा दी जाती है रेड प्रिसिपिटेड, ठीक है, और इसके द्वारा रेड पार्टिसिपेट इसके लिए होता है। Tollens reagent form silver, form silver mirrors, form silver mirrors fructose और ग्लूकोज दोनों में देखने को आपको मिलेगा, ठीक है दोस्तों। और जो फिनाइल, फिनाइल हाइड्रोजन जीन होता है ये भी आपको ओसेजोन परीक्षण देता है। कौन सा ओसेजोन परीक्षण आपको देता है। तो दोस्तों आज की क्लास में बायो केमिस्ट्री क्लास में इतना ही। डाइसेकेराइड अपन कल वाले क्लास में पढ़ेंगे, तो सभी कैंडिडेट्स कल वाले क्लास जरूर अटेंड करना डाइसेकेराइड की। तो और आपको अगर आज की क्लास अच्छी लगी हो लाइक जरूर करना। दिन में जो क्लास हुई थी एमसीक्यूज की वो आपको कैसी लगी उसके बारे में भी आपको जरूर बताना है, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।